ये जो सर्कल घुमा हुआ है ना सर, और ये जो मिसेस प्रीति जौहर है सर, इनकी छवि को जो धूमिल किया जा रहा है सर, जिससे पारिवारिक संबंध है, जो दिन रात हमारे ब्रदर को अपना बेटा समझती थी और समझती है, हमेशा उसके लिए खड़ी है।
को जो है कहीं ना कहीं फंसाने की कोशिश की गई है।
बिल्कुल मैम।
तो एक बार दर्शकों को जरूर बताएं वो मास्टरमाइंड का नाम क्या है और उसके अन्य साथी कौन कौन से हैं और कैसा षड्यंत्र रचने की कोशिश की गई।
मैम उन मास्टरमाइंड के जो बंदे हैं, मैंने उनको बाय फेस नहीं देखा, नहीं उनको जानती पहचानती, कभी मिली नहीं हूँ, कुछ नहीं है मैम। मेरे को आज सुबह ही उन लोगों के नेम भी आज सुबह ही मॉर्निंग में पता चले मैम। एक का नाम है मैम मोहित वर्मा, जो कि हरियाणा न्यूज़ 24 और यूट्यूब फे, फे मतलब यूट्यूबर और फेसबुक पेज पर अपनी न्यूज़ की वीडियोस को अपलोड करता रहता है।
यमुनानगर वार्ड नंबर छः की पार्षद प्रीति जौहर के केस में एक बड़ा खुलासा निकलकर सामने आया है। जी हां, बताना चाहेंगे कि यमुनानगर का एक ऐसा मास्टरमाइंड जो अपने अन्य साथियों के साथ मिलकर वार्ड नंबर छः की पार्षद प्रीति जौहर की छवि को कहीं ना कहीं धूमिल करने की कोशिश कर रहा था। कहीं ना कहीं एक ऐसा प्लान बनाया गया जिसमें एक ऐसा षड्यंत्र रचने की कोशिश की गई जहां पर प्रीति जौहर की जो छवि थी वो दूर दूर तक धूमिल होती नजर आ रही थी। और बताना चाहेंगे प्रीति जौहर के केस में जिला पुलिस प्रशासन के द्वारा एक व्यक्ति के साथ एक युवक को कस्टडी में लिया गया, जिसके चलते आज उस युवक जिसका नाम अक्षत सामने आ रहा है, आज उस अक्षत के जो मा, जो उसकी माता है, जो उसकी बहन है, उसका जो भाई है, सभी आज यहाँ पर जिला सचिवालय में गुहार लगाते लगाते पहुंचे हैं और जिनका मानना है कि हमारा भाई बेकसूर है। एक माँ आज जिला पुलिस प्रशासन के आगे अपने बच्चे के लिए झोली फैलाते हुए इंसाफ की गुहार लगाती नजर आ रही है, जिसका मानना है कि एक ऐसे मास्टरमाइंड के कहने पर उसके बच्चे को बहला फुसला कर फंसाने की कोशिश की गई है, लेकिन ऐसा एक माँ हरगिज नहीं चाहेगी। तो आज एक माँ जिला पुलिस के प्रशासन के सामने आमने सामने आ चुकी है और अपने बच्चे की लड़ाई को लड़ने के लिए एक बार फिर से सचिवालय में पहुंची है। एक बार पूरा मामला जरूर जानेंगे कि क्या वाकई में ही अक्षत के साथ नाइंसाफी हुई है और जो मास्टरमाइंड है उसका क्या नाम है और कौन से साथी उसके शामिल है जिसकी वजह से आज एक माँ के ऊपर एक कहर बरसता नजर आ रहा है। तो माँ और बहन हमारे साथ जुड़े हैं, पूरा मामला इनसे जरूर जानेंगे। जी जी, क्या नाम है आपका?
आ, मेरा नाम मीनाक्षी सैनी है मैम।
अमन की राम की बहन है आप अक्षत की?
यस, मैं राम उर्फ अक्षय सैनी की सिस्टर हूँ मैम, बड़ी।
जी, सचिवालय में पहुंची हैं, कहीं ना कहीं आपका मानना है कि एक मास्टरमाइंड के कहने पर, उसके अन्य साथियों के कहने पर आपके भाई को जो है कहीं ना कहीं फंसाने की कोशिश की गई है।
बिल्कुल मैम।
तो एक बार दर्शकों को जरूर बताएं वो मास्टरमाइंड का नाम क्या है और उसके अन्य साथी कौन कौन से हैं और कैसा षड्यंत्र रचने की कोशिश की गई।
मैम उन मास्टरमाइंड के जो बंदे हैं, मैंने उनको बाय फेस नहीं देखा, नहीं उनको जानती पहचानती, कभी मिली नहीं हूँ, कुछ नहीं है मैम। मेरे को आज सुबह ही उन लोगों के नेम भी आज सुबह ही मॉर्निंग में पता चले मैम। एक का नाम है मैम मोहित वर्मा, जो कि हरियाणा न्यूज़ 24 और यूट्यूब फे, मतलब यूट्यूबर और फेसबुक पेज पर अपनी न्यूज़ की वीडियोस को अपलोड करता रहता है। ठीक है मैम, उन्हीं के मध्य तहत निकल के मेरे ब्रदर की भी कुछ वीडियोस आज मुझे सामने देखने को मिली है मैम, जिनकी वजह से आज मैं यहाँ तक अपने ब्रदर के लिए इंसाफ की गुहार में पहुँची हूँ मैम। पहला नाम है मैम मोहित वर्मा, दूसरा नाम है मैम राजेंद्र धीमान, तीसरा नाम है उनका चिराग सेंगल। ये तीन बंदे हैं मैम जिन्होंने मेरे ब्रदर को गैर कानूनी कार्य और बरगलाने की कोशिश करी है मैम।
क्या नाम बताया आपने अपना?
मीनाक्षी सैनी मैम।
मीनाक्षी, अभी कुछ ही दिन पहले एक वीडियो भी वायरल हुआ था जिसमें अक्षत ने खुद इसी जगह पर जहाँ पर आज आप लोग अपने भाई के लिए इंसाफ की गुहार लगा रहे हैं, इसी सेम जगह पर शाम के समय ही एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें अक्षत ने खुद प्रीति जौहर एमसी की छवि को जो है धूमिल करने की कोशिश की थी।
जी मैम। जी मैम।
क्या था वो मामला? उस समय आप लोग सामने क्यों नहीं आए?
मैम उस मामले में मैं आपको क्लियर करना चाहूँगी कि मैं पहली बात तो मैं मैं जॉब करती हूँ, बाहर रहती हूँ। दूसरी चीज़ ये मैम, मुझे इस केस के बारे में कुछ पता ही नहीं था क्योंकि मैं किसी भी सोशल मीडिया ऐप पर अवेलेबल नहीं हूँ कि मैं 24 घंटे अपडेट रहूँगी, मुझे किस चीज़ों का पता चलता रहेगा। तीसरी चीज़ मैम ये है कि जो हमारी पार्षद मिसेस प्रीति जौहर है मैम, वो हमारी फैमिली मेम्बर है। मैं उसके खिलाफ कैसे जा सकती हूँ? उसको कैसे मैं धूमिल कर सकती हूँ उसकी छवि को? जो इंसान मेरे लिए है, मेरे को कहता है कि मैं तेरे साथ हूँ, वही मेरे खिलाफ लड़ेगा, मैं उसके खिलाफ लड़ूँगी क्यों मैम?
तो कितने साल अक्षत ने काम किया था प्रीति जौहर के पास?
मैम जो राम सैनी राम सैनी उर्फ अक्षय सैनी है, पहली बात तो मैम ये बीएससी नर्सिंग का छात्र है, Yamuna group of institute Gadhauli से मैम। दूसरी चीज़ मैम, ये नाइट शिफ्ट में राज प्लस हॉस्पिटल में वर्क करता है। तीसरी चीज़ मैम, आठ नौ साल से ये प्रीति जौहर मैम के साथ वर्क कर रहा है। आठ नौ सालों में आज तक कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आई, बट इस दिवाली लास्ट ईयर 24 जो अक्टूबर में दिवाली गई है मैम, कुछ ऐसा केस हुआ मैम कि आपस में हल्की बहुत मैम की और राम की कोई हल्की बहुत अनबन हुई होगी। हर किसी में हो जाती है, माँ बेटे में होती है, भाई बहन में हो जाती है, हो गई तो क्या हुआ? उस चीज़ में क्या किया गया कि मैम ने बोला कि बेटा राम तू घर जा, कुछ टाइम के बाद तेरे से बात करेंगे, ठीक है, तू कुछ टाइम के बाद आ, तू घर जा, टेक the rest. Rest के लिए बोल दिया, ब्रदर घर रहा। ये रूम मैम के घर पर फटका भी नहीं। कुछ लोग इसको ऐसे मिले मैम, मुझे ये केस जो आया, कहाँ से ये लोग इसको मिले, कैसे ये मिले, प्रीति जौहर से इनका क्या लेना देना है, ये प्रीति जौहर के लिए क्या करना चाहते हैं, किस तरह से, मतलब क्या आखिर वो चाहते क्या हैं?
आपको इस बात का क्या पता चला मीनाक्षी की यूट्यूबर जिसका आप नाम ले रही हैं मोहित का, जो 24 हरियाणा न्यूज़ का अपने आप को पत्रकार कहता है, तो उसके बारे में आप लोगों को कैसे पता चला?
जी मैम। जी मैम।
किसने बताया कि वो मास्टरमाइंड है?
मैम, क्योंकि सारी वीडियोस वही अपलोड कर रहे हैं। पूरे टोटल वीडियोस मैंने जब मॉर्निंग में आज दूसरे किसी थर्ड पर्सन पार्टी के मोबाइल में फेसबुक, यूट्यूब और जो भी ये इंस्टाग्राम वगैरह जो भी यूज़ करता है, उस पर मैंने देखे मैम अपलोड। क्या मतलब है मैम?
तो आपका मानना है कि यमुनानगर में बहुत से पत्रकार हैं, लेकिन एक 24 का वो मास्टरमाइंड ऐसा पत्रकार था जिसकी ओर से लगातार ये वीडियोस जो हैं, फेक वीडियोस वायरल की जा रही थी। आपका ये मानना है?
बिल्कुल मैम, बिल्कुल गुमराह किया गया मैम।
चलिए एक हाँ।
मैडम एक एक अहम सवाल है आप ये बताइए कि आज अपने भाई से मिले आप जेल में तो क्या बताया उसने आपको?
जी। जी सर जी, मैं मिली।
भाई ने क्या बोला?
मेरे ब्रदर ने मैम टोटली बोला है कि उसे गुमराह किया गया है प्रीति जौहर के खिलाफ। मैम जिस इंसान को हम माँ बाप भाई बहन का स्थान देते हैं, उसी के खिलाफ आवाज़ करना शुरू कर देंगे, उसी के खिलाफ उठाएँगे आवाज़।
तो किसका नाम बताया उसने किसने गुमराह किया?
सर ये तीनों लोग इसमें इन्वॉल्व हैं,
कौन कौन? क्या क्या नाम है?
क्या क्या नाम है तीनों का?
मोहित वर्मा, चिराग सिंघल और ये राजेंद्र।
तो क्या लगता है इतनी हाई एजुकेशन करने के बाद आपका भाई किसी की बातों में इस तरह से आ सकता था? क्या लगता है आपको? ऐसा क्या हुआ होगा?
आता नहीं मैम, किसी भी टोटली माइंड वॉश किया गया सर, टोटली।
माइंड वॉश का खेल है।
मेरा ब्रदर मेरे से ज़्यादा कोई नहीं जानता मैडम जी, छात्र है मेडिकल का, इतना मेरे बड़े ब्रदर को नहीं पता है मेडिकल के बारे में जितना उसको पता है। कोई चीज़ उसके लिए क्रिटिकल हो जाती है, वो तुरंत छोटे को फ़ोन करता है, ब्रदर ये केस ऐसे है, तू मुझे थोड़ा सा समझा। वो पूरी एक्सप्लेनेशन दे देता है, ब्रदर ऐसे नहीं ऐसे हुआ, ऐसे नहीं ऐसे हुआ।
तो अक्षयत ने भाई ने बताया आज मिलने के दौरान कि इस षड्यंत्र को कहाँ तक अंजाम तक पहुँचाने की कोशिश की जा रही थी?
बिल्कुल मैम, बिल्कुल।
क्या क्या करने वाले थे वो सब?
इन तीनों लोगों में से या किसी और लोग हैं जो मैम ब्लैंक पेपर में मेरे ब्रदर के साइन लिए गए हैं राम सैनी के। राम सैनी इतना पागल नहीं है कोरे कागज पे साइन करेगा। क्यों करेगा मैम? कल कोरे कागज पे लिखवा दिया जाता है, मैं तो आत्महत्या कर देती हूँ, मरवा देते हैं ये। मैम कौन जिम्मेवार है इस बात का? क्या किसके खिलाफ मैं केस लड़ूँगी? मेरा, मेरे से, मेरे हाथ से तो मेरा ब्रदर गया ना, कौन जिम्मेवार होगा? दूसरी बात, जिस टाइम
तो आप बताइए।
जी, आप देख सकते हैं जो अक्षयत की माँ है वो हमारे साथ जुड़ी हैं।
मेरे पर मेरे पर नहीं बोलने जाने का तो ही बोल।
तो माँ माँ जो है भावुक होती नजर आ रही हैं। हम सब आपके साथ हैं।
तो ही बोल।
आप अपना नाम बताइए सबसे पहले, क्या नाम है आपका?
तो ही बोल मेरे पर नहीं बोलने जाने का।
तो आप देख सकते हैं माँ के पास तो बात करने के लिए अल्फाज ही नहीं है। तो मैं
राज हॉस्पिटल में मैम बीएससी नर्सिंग का स्टाफ है मेरा ब्रदर, ड्यूटी करता है। जिस टाइम मैम सेफ कस्टडी में, मैं तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ मैम अपनी पुलिस वालों का, जिन्होंने मेरे ब्रदर को नाइट में ही सेफ कस्टडी में उठा लिया, तुरंत उसको प्रोटेक्शन दी गई मैम।
तो यहाँ पे आप किसको यहाँ पे आप किसको मिलने आए हैं आप?
और सेफ कस्टडी के दौरान ही मैम जो राजेंद्र धीमान है, उनका बेटा है कोई, मुझे नहीं पता वो बेटा कौन है, कहाँ से है, कैसा है। मैं इन लोगों की कभी शक्लें सूरतें मिली नहीं हूँ, दिली नहीं हूँ, मुझे इनके बारे में कुछ नहीं पता मैम। ये बंदा कहता है मेरे को, मेरे ब्रदर को कहता है राम सैनी को कि तू बाहर मिल, सेफ कस्टडी में है, पुलिस सामने खड़ी है और बंदा खुलेआम सारेआम पुलिस के सामने धमकी दे रहा है, और वो भी मेरे ब्रदर को जो निर्दोष है।
मीनाक्षी आज इस तो मीना मीनाक्षी अभी तक बात निकलकर सामने आई कि ऐसी क्या बात थी जिसे लेकर प्रीति जौहर ने भाई के खिलाफ जो है एक केस फाइल किया, ऐसी क्या नौबत आ पड़ी?
नॉर्मल था मैम, कुछ भी नहीं था, वो केस तो कोई केस था ही नहीं मैम तो नॉर्मल था बिल्कुल।
अब यहाँ पे जिला सचिवालय में
चलिए लास्ट में ये बता दीजिए, यहाँ पहुँची हैं, क्या कार्रवाई की मांग कर रही हैं?
किससे मिलने पहुँचे हैं?
मैम कार्रवाई की मांग मैं ये करती हूँ, मेरा ब्रदर है बीएससी नर्सिंग का स्टूडेंट, बहुत सपने उसके साथ हमारे जुड़े हुए हैं, मेरे परिवार के जुड़े हुए हैं। मैं चाहती हूँ कि राम सैनी बेगुनाह है। एसपी सर से मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे ब्रदर के लिए वो केस को लड़ें और मुझे न्याय दिलाएँ। मेरा ब्रदर जो है वो बिल्कुल निर्दोष है।
निष्पक्ष जाँच हो मतलब आप
बिल्कुल सर, मैं निष्पक्ष नीट एंड क्लीन चार्जशीट चाहती हूँ सर अपने ब्रदर के लिए।
चलिए एक बार माँ से भी जरूर बातचीत करेंगे, चाहे बात करने की हालत में नहीं है, नहीं कुछ बयान दे पा रही हैं अपने बच्चे के लिए, क्योंकि माँ के आ, मतलब माँ के ऊपर तो इस समय ऐसा दिखाई दे रहा है कि जैसे पता नहीं कोई कहर ही बरस गया हो, कोई पहाड़ टूट पटा पड़ा हो, क्योंकि माँ के तो दो ही बेटे हैं राम लखन, जिसमें से एक बच्चा तो आज सलाखों के पीछे जा चुका है, लेकिन माँ आज कहीं ना कहीं प्रशासन के आगे इंसाफ की गुहार लगाती नजर आ रही है। एक बार माँ से जरूर जानेंगे कि बच्चे की इस लड़ाई में माँ के साथ और कौन कौन सामने आएगा, क्या माँ आज अपने बच्चों के साथ आने वाले समय में अकेली ही इस लड़ाई को लड़ेगी? तो एक बार माँ हमारे साथ जुड़ी है, माँ का नाम पहले जानते हैं। माँ, क्या नाम है आपका?
ममता।
ममता। ममता, क्या कहना चाहेंगी, बच्चे के साथ इतनी बड़ी
मैं
आज जिला सचिवालय में पहुँचे हैं।
नाइंसाफी हो गई, आपका कहना है?
मैं इतना ही कहना चाहूँगी कि मेरा बच्चा मेडिकल का छात्र है, उसके साथ इंसाफ होना चाहिए।
बस यही कहना चाहती हैं आप? सोचा था कभी ऐसा होगा?
ऐसा कभी सपने में नहीं सोचा था बेटे के लिए, लेकिन बस यही हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि मेरे बच्चे के साथ न्याय होना चाहिए। मैं न्याय की गुहार लगाती हूँ।
सबसे बड़ी चीज़ मैम ये है कि मेरे मेरा जो ब्रदर है मैम, ब्लैंक पेपर पे साइन लिए गए हैं। दूसरी चीज़ मैम, जब ब्रदर को मतलब ब्लैंक पेपर पे साइन लेने का मतलब और उस पर राष्ट्रपति की मैम इच्छा मृत्यु पत्र को टाइप करवा दिया जा चुका है। क्या मतलब है मैम इस चीज़ का?
तो इच्छा जो जो सा
कल को कुछ हो जाता है मेरे ब्रदर के साथ, कौन जिम्मेवार है मैम?
जो सा प्रधानमंत्री को इच्छा मृत्यु इच्छा मृत्यु को भेजा है वो किसने किसने भेजा है?
राष्ट्रपति को सर, राष्ट्रपति को।
यानी कि वो करवाया गया किसी से?
सर इस बारे में कुछ नहीं पता लग पाया कि किसने भेजा, किसने टाइप किया, वो कौन शख्स है जिसने ब्लैंक पेपर पे ब्रदर का केस निपटवाने के चक्कर में उसके साइन ले लिए सर।
तो आप इसमें किसको दोषी मानते हो?
कुल मिला के सर जहाँ तक है ये जो सर्कल घुमा हुआ है ना सर, और ये जो मिसेस प्रीति जौहर है सर, इनकी छवि को जो धूमिल किया जा रहा है सर, जिससे पारिवारिक संबंध है, जो दिन रात हमारे ब्रदर को अपना बेटा समझती थी और समझती है, हमेशा उसके लिए खड़ी है।
एक बार एक बार लास्ट में उन तीनों के नाम बता दीजिए दोबारा से, जिनकी ओर से आज आपका भाई सलाखों के पीछे है, कौन कौन है वो?
मैम मोहित वर्मा।
उसके चैनल का नाम क्या है?
चैनल मैम वो Haryana news twenty four.
Social media का पत्रकार।
सोशल मीडिया पे यूट्यूब और फेसबुक पेज, ठीक है मैम। दूसरा है मैम उसका राजेंद्र धीमान, तीसरा है मैम चिराग सिंघल, ठीक है मैम। अब ये तीनों लोग क्या चाहते हैं, कैसे चाहते हैं, क्या करवाना चाहते हैं, कुछ पता नहीं है। एक उड़ती उड़ती खबर मैम सामने आई है कि पुलिस स्टेशन के बाहर किसी तरह का कोई मोर्चा या धरना दिया जाना था, जिसमें मेरे ब्रदर के ऊपर केरोसिन ऑयल या पेट्रोल डाल करके आग लगाए जाने का षड्यंत्र था।
चलिए हम भी जी जी। तो ये क्या मास्टरमाइंड की ओर से ही षड्यंत्र रचा जा रहा था?
बिल्कुल मैम, बिल्कुल।
चलिए जी।
कल को मेरे ब्रदर को कुछ हो जाता है मैम, मेरा ब्रदर खत्म हो जाता है, उसकी जान चली जाती है, कौन जिम्मेवार है? किसका गला जाके पकड़ूँगी मैं, किसको दोषी करार करूँगी? मैम मैं एक ही चीज़ चाहती हूँ अपने एसपी सर से कि वो मेरे ब्रदर के राम सैनी के केस में निष्पक्ष जांच करें और मुझे न्याय दिलाएं। आज उसकी बहन यहाँ खड़ी है मैम, कुछ घटिया चंद लोगों की वजह से मेरा ब्रदर सलाखों के पीछे पहुंच गया, घटिया लोगों की वजह से, जिनकी जिनका कोई लेना देना नहीं है हमारे केस से।
तो आप देख सकते हैं जिला यमुनानगर से आज की एक ऐसी बड़ी ब्रेकिंग मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूं, जहां पर वार्ड नंबर छह की पार्षद प्रीति जौहर की छवि को एक मास्टरमाइंड और उसके साथियों के द्वारा धूमिल करने की लगातार कोशिश की जा रही थी। और आप देख सकते हैं वो मास्टरमाइंड कोई और नहीं बल्कि यमुनानगर के सोशल मीडिया को देखने वाला खुद का 24 न्यूज़ नेटवर्क का पत्रकार मोहित वर्मा है, जो जिला यमुनानगर में जगह जगह अपने कुछ एनजीओ वाले साथियों के साथ, जिसमें चिराग सिंगला का नाम सामने आ रहा है और भी बहुत से साथी हैं, जिसमें से एक भारतीय किसान यूनियन की शहरी इकाई का कोई धीमान जो है वो सामने आ रहा है, जो अभी फिलहाल सलाखों के पीछे है। लेकिन मोहित वर्मा भी जो है पुलिस को चकमा देकर फरार होता नजर आ रहा है और उसी में चिराग सिंगला के ऊपर भी पुलिस जो है लगातार नजरें रखे हुए हैं। तो आने वाले समय में देखना होगा पुलिस के लिए ये जो एक बड़ी चुनौती बनकर आज ये केस सामने आ रहा है, कितनी जल्दी पुलिस को इस केस में सफलता मिलती है। तो आप देख सकते हैं कहीं ना कहीं अक्षत के परिवार वालों का कहना है कि कुछ ही दिन में अगर इस षड्यंत्र का भांडा ना फूटता तो कुछ ही दिनों में अक्षत के ओर से एक ऐसा उसे बहला फुसलाकर षड्यंत्र रचा जा रहा था कि जहां पर जिला सचिवालय के बाहर पेट्रोल डलवाकर उसके ऊपर एक सुसाइड का केस जो है वो सामने आ रहा था। परिवार वालों ने अपनी सारी परेशानियां खुद की जुबानी जो है हमारे चैनल पर बयान की हैं। तो आप देख सकते हैं यमुनानगर का एक ऐसा यूट्यूबर पत्रकार मोहित वर्मा जो भ्रष्टाचार की लड़ाई लड़ रहा था, लेकिन आज खुद का भांडा फूटता नजर आ रहा है। और आज खुद के शहर में अगर इतनी अच्छी उसकी छवि थी तो वो अपने ही शहर से इस तरह से छुप छुपाता क्यों छिपता। लेकिन कहीं ना कहीं प्रीति जौहर की छवि को पिछले कुछ ही दिनों में बहुत ही ज्यादा धूमिल करने की कोशिश की गई है। लेकिन वास्तव में आप सब भी जिला यमुनानगर के रहने वाले जिलावासी हैं, जानते हैं कि प्रीति जौहर जितने भी प्लान में एमसी बनी है, हमेशा उन्होंने अपने वार्ड वालों की जो विश्वास है उस पर हमेशा खरी उतरी हैं। तो एक ऐसा युवक जिसे बहला फुसला कर मैडम की छवि को धूमिल किया जा रहा था, आज उस मास्टरमाइंड का भांडा फूट चुका है। पुलिस उसे लगातार ढूंढने में लग चुकी है। यमुनानगर की हर जो टीम है, चाहे वो सी आई ए वन है, सी आई ए टू है, एंटी नारकोटिक, हर विभाग की टीमें उसके पीछे पड़ चुकी हैं। अब आने वाले समय में देखना होगा कितनी जल्दी प्रीति जौहर के इस केस में प्रीति जौहर को इंसाफ मिलता है, कितनी जल्दी मोहित वर्मा और उसके साथी सलाखों के पीछे जाते हैं और कितनी जल्दी वो बेकसूर जो आज सलाखों के पीछे है, आज अपनी माँ और अपने भाई बहनों को याद कर रहा है, कितनी जल्दी वो वापस अपने परिवार के बीच में सही सलामत लौटता है, ये तो खैर आने वाला समय ही बताएगा। दूसरे केस के साथ या दूसरे पार्ट के साथ आप लोगों के बीच में एक बार फिर से लाइव जुड़ेंगे। फिलहाल इस खबर को शेयर जरूर करें ताकि भ्रष्टाचार के जिस यूट्यूबर की पोल खुली है इसके बारे में लोग जागरूक हो सके। वीडियो जर्नलिस्ट मनप्रीत के साथ जिला यमुनानगर के जिला सचिवालय से मनदीप कौर की रिपोर्ट।